किसान भाइयों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे चने की फसल के बारे में। यदि आप चने की फसल में पहला स्प्रे नहीं किया है तो आपको पहला स्प्रे कब करना चाहिए, कितने दिनों के बाद करना चाहिए और कौन-कौन सी दवाइयों का प्रयोग करना चाहिए। मैं इस वीडियो में पहले स्प्रे के रूप में आपको एक कीटनाशक के बारे में बात करूंगा, इसके साथ ही एक फफूंदीनाशक के बारे में बात करूंगा, इसके साथ ही एक टॉनिक के बारे में बात करूंगा, जो कि चने की फसल में ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाने वाले तीनों ब्रांड नेम और इसकी पूरी डिटेल के साथ बात करेंगे। तो दोस्तों आप हमारा वीडियो शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखें। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और अधिक से अधिक किसान साथियों के साथ शेयर भी ज़रूर करें। अगर आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दी हुई लिंक पर क्लिक करके जुड़ सकते हैं। जैसा कि दोस्तों आपको चने की फसल में पहला स्प्रे तीस दिनों के बाद में कर देना चाहिए। तीस दिनों के बाद आपको चने की फसल में छोटी-छोटी इल्ली भी आने नज़र आने लग जाती है। इसके साथ ही पौधे अपने आप गायब होने लग जाते हैं, उसकी जड़ सूख जाती है और उसमें फंगस लगने के कारण, जड़ सूखने के कारण पौधा अपने आप ऑटोमेटिक सूख कर ख़त्म हो जाता है। ऐसी कुछ समस्या देखने को मिलती है। इसके लिए आपको पहला स्प्रे कर देना चाहिए। जब आपके चने की फसल तीस दिन के आसपास हो जाती है उस समय पर आपको पहला स्प्रे कर देना चाहिए। आपको पहले स्प्रे में लेना है, सबसे पहले एक कीटनाशक का प्रयोग करना चाहिए। कीटनाशक के रूप में आपको इमामेक्टिन बेंजोएट पाँच परसेंट एच जी वाली दवाई का प्रयोग करना चाहिए। दोस्तों यह दवाई सेव नामक दवाई से काफ़ी प्रचलित और किसानों को मानी जाती है। सेव वाली कीटनाशक का प्रयोग आप पहले स्प्रे के रूप में चने की फसल में कर सकते हैं। यह सेव वाली कीटनाशक आपकी फसल में सभी प्रकार के सेमी लोपर इल्ली, हरी इल्ली, काली इल्ली, भूरी इल्ली एवं सभी प्रकार के इल्लियों को यह पूर्णतः खत्म कर देगी। इस अवस्था पर तीस दिनों के आसपास चने की फसल में छोटी-छोटी इल्लियाँ होती है, जो कि इमामेक्टिन बेंजोएट या सेव वाली कीटनाशक इसको पूर्णतः कंट्रोल कर लेगी। तो इसकी मात्रा आपको 100 ग्राम प्रति एकड़ रखना चाहिए। इसके अलावा आपको दूसरा प्रयोग में लेना है फफूंदीनाशक के रूप में आपको रोको। दोस्तों बायो स्टेट कंपनी का रोको आता है। रोको के अंदर टेक्निकल होता है थायोफेनेट मिथाइल। दोस्तों रोको जो इसके अंदर जो टेक्निकल होता है, यह जो चने की फसल में जो, जो जड़ में सूख कर पूरा पौधा ऑटोमेटिक ख़त्म हो जाता है, जिसको हमारे तरफ चने ऑटोमेटिक सूखना, चने ख़त्म होने की प्रक्रिया होती है। ये जो रोको के अंदर थायोफेनेट मिथाइल जो टेक्निकल होता है, यह चने की फसल में उस बीमारी को रोक देता है। उगता रोग बोलते हैं जिसको, उगता रोग को यह थायोफेनेट मिथाइल नामक टेक्निकल रोक देता है। इसलिए दोस्तों आपको हर बार अगर आप दो स्प्रे कर रहे हो या तीन कर रहे हो, हर बार आपको रोको थायोफेनेट मिथाइल का प्रयोग करना बेहद ज़रूरी होता है।
तो दोस्तों रोकोथायोफेनिन मिथाइल का आप 300 ग्राम प्रति एकड़ डोज रखना चाहिए। उसके साथ ही आपको दोस्तों अच्छी फुटान के लिए, पौधे में अच्छी ग्रोथ के लिए एक टॉनिक का प्रयोग भी करना चाहिए। दोस्तों टॉनिक के रूप में आपको लेना है पोषक सुपर। दोस्तों पोषक सुपर के अंदर साइटोकाइनिन विटामिन एंजाइम पाए जाते हैं, जो कि पौधे में ग्रोथ में सहायता करते हैं। साथ ही चने में ज़्यादा फुटान, ज़्यादा कल्लों का विकास करवाते हैं, जिससे कि पौधे में ज़्यादा फूल और ज़्यादा घेटे देखने को मिलते हैं। तो शुरुआती तौर पर भी अगर आप पोषक सुपर का प्रयोग कर लेते हैं और उसके बाद में पानी लगाते हैं तो पानी के तौर पर आपके पौधे में ज़्यादा फुटान, ज़्यादा फल फूल, ज़्यादा ग्रोथ, पौधा हरा भरा दिखेगा। तो आपको पहले स्प्रे के रूप में इन तीनों चीज़ों का प्रयोग आपको चने की फसल में ज़रूर करना चाहिए। दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। जय जवान जय किसान।